नमस्कार दोस्तों में नामें वाल चंद्र ब्रह्मांड सिद्याश्टों में आप सभी का स्वागत है आज के इस फ्योडियों में हम चर्चा करेंगे दिन आंग 6 जन्वर के लिए 12 राशियों का राशी फल उससे वेले आज के दिन के जो शुबकाल जिसे हम विजय मुर्ध और आशुबकाल जिसे हम राव काल्व कर यह सुबकाल सुबच कर त शुबकाल सब्सक्राइब करने जा रहा है यह द्रसिती सामने रखते हुए 12 राशियों का राशियों क्या होगा उसके बारे में आब हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले राशी है मेश राशी, मेश राशी में ही चंद्रमा का ब्रह्मन है, शाम 8 बच कर 36 मिनड के बादे चंद्रमा आपके द्वितियो भाव में ब्रह्मन करेगा, आपके भाग्य भाव में से शनी के साथे चंद्रमा नवपंचमयोग यानि की त्रिकोनयोग करने जा रहा है उसी प्रकार आपके दश्मभाव में से शुक्र के साथे चंद्रमा के इंद्रयोग भी करने जा रहा है तो बहुत अच्छा दिन है आज का दो तिन बाते हैं उसके वपर थोड़ा सा ध्यान देज़े हैं हलाकि यह पॉजिटिव बाते हैं कि जो भी आप आज आप आप लोग बहुत ही सोच समझ कर लेगा जहाँ पर आपके काम की अच्छे अप्रिसेशन हो जाएगी उसी प्रकार आपके जो वई-वाई-वाई जोड़िता रहोंगे उनके साथ चोटी-मूटी बातों के लेकर तकरार हो सकते हाला कि जो तकरार है वही चोटी-मूटी ही ह जा रहा है उसी प्रकार आपके भागय बाव में से चुक्र के साथ चान्दरमा केंद्रियोग भी करने जा रहा है तो नॉर्मल दिन होगा किसी प्रकार का स्ट्रेस या टेंशन आपको आज बिल्कुल भी नहीं होगे जो भी आप काम ने आप मतलब आज आज आपने जो भी काम किये हैं मतलब इसके पहले जो भी काम किये हैं उसके बारे में थोड़ा सा री कलेट करें होगे कि किस प्रकार से आपने कायम किया है आगे जाके आपको किस प्रकार से काम करना है तो उसी विचारों में आज पूरा दिन जाएगा हाला कि किसी प्रकार का स्ट्रेस या ट प्रवन करेगा आपके सब्सक्राइब करने जा रहा है सबसे में बढ़ के बारे में जो भी आपके लाप कई दिनों से आपको मिलने वाले थे लेकिन नहीं मिल रहें तो वो आज आपको मिल जाएंगे वैसे के बामले में कुछ अच्छी बाते उबर कर सामने आ सकते कुछ अच्छी investment भी आज आज आपके हो सकते हैं उसी प्रकार अगर आपका विवा हुआ है तो आपके जो वाई-वाई जुड़ी दर होंगे उनसे आज आपको कई अच्छी सला भी मिल सकते हैं तो काफी अच्छा दिन है इसका पूरी तरह से लाब लीजे इसके बात की अच्छा शुक्र के साथ अच्छा नर्मा केंद्र योग भी करने जारा तो काफी अच्छा दिन हैं जहां पर आप काम करते हो नुक्री करते हो या फिर व्यवसाय करते हो वहां पर आपके काम की appreciation अच्छी तरह के से हो जाएगी अगर आप कुछ कुछ लंबे समय के बारे में कुछ बात आप सोच रहे हो तो उसके संदर में कुछ अच्छी बाते उबर कर सामने आ सकती है जो बात आपके बिजनेस के बारे में भी हो सकते हैं नुक्री के बारे में भी हो सकते हैं लेकिन उसके संदर में कुछ अच्छी बाते उबर कर साम करने जा रहा है आपको काम करते हो नुकरी करते य वियसाए мі पर चोटी मुठी बातों को लेकर अन्बन वगरा हो सकती है लेकि मोटे तोर पर अगर देखा जाए अगर आप शेयर मार्केट से डिल करते हो तो ऐसी कोई decision आप ले लोगें जो कि long run effect में आपको काफी वाइदे मिल हो सकती है तो बहुत ही दूर की सोच आप सोच सकते हो हाला कि की जो राशी है वो काफी बड़ा सोच देट उसे के संदर में कोई बड़ी सोच होगी कोई दूर की सोच होगी जो कि आपके लिए positive हो जाएंगी इसके बात की जो राशी है वह तो काफी अच्छा दिन है अगर आपके प्रेव में हैं या फिर आप कई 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 दिनों से अगर किसी के बारे में सोच रहे तो उसके संदर में कुछ अच्छी बाते उबर कर सामने आ सकते हैं हाला कि relationship के मामले में जो कि आपके लिए काफी अच्छी और मद्दधार सावित होगी इसके बाद कि जो राशी है वह है तुला राशी तुला राशी के सब्सक्रां बाव में चंद्रमा का ब्रह्मन है और शाम 8 बच कर 36 मिले के बाद चंद्रमा आपके अस्ट्रमा में ब्रह्मन करेंगा आपके दृत अच्छा धिन है काफी अच्छा दिन है खास करके आपके जो घर के जो معमलात होंगे वह नौर्मल होती हों यू नदर आएंगे रेलेशिनशिप के बाते वह भी लान्मल दिखाइ देंगे उसी परकार अगर आप शेयर मार्कर से डील करते हो तो भी काफी अच्छा दिन है अगर आप बिजनेस के बारे में कुछ लोन के बारे में सोच रहे हैं तो उसके संदर में भी कुछ अच्छी बाते ऊबर कर सामने आ सकते हैं पॉजिटिव हो सकते हैं तो काफी अच् सब्सक्राइब और उसके वज़े से कुछ प्रॉब्लम आ रहे तो वह आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएगे उसके संदल में कुछ अच्छे बाते उपर कर सामने आ सकती है हाला कि अगर आपके शादी हुई है तो आपके जो वाय वाय जोड़ी दर होंगे उनके साथ चोटी मुटी बातों के लेकर अन्बन हो सकते हैं और आपी के द्वितियों बाव में से शुक्र के साधे चंद्रमा के इंदर्योग भी करने जारा तो बहुत अच्छा दिन हैं, खास करके अधर आप किसे के प्रेम में हैं, तो आज का जिल जो दिन हैं, बहुत ही अच्छा देखा जाएगा, उसी प्रकार किसी बड़ी सोच के साहरे के बाव में सोचेत उसके संदर में कुछ अच्छे बात षब सी अच्छे बात ही उबर कर सामने आ सकते तो काफी स्यखत के बारे में थोड़ना आपको मिलेगा भी और आपके जो वैवा जो इदर है उनके साथ भी आज आपकी जो हार्मनी है के लाब न्यक्र psychology अच्छी नेथ करने जा रहा है तो बहुत ही अच्छा दिन है जह पर आप काम करते हो नोग्री करते हो वहाँ पर के जो लोग वह आपके सारं काफी अच्छा बियाव करेंगे बरताओ करेंगे और उसके जो परिणाम है वो भी काफी अच्छे देखे जाएगा हाला कि आज के दिन आज पूरी तर से कार्य मगना रहोगे लेकिन जो भी काम करोगे उसमें अच्छी सफ़ता है देखी जाएगी जिसके आपका जो मूण है वो काफी अच्छा देखा जाएगा काफी अच्छा देखा जाएका तो काफी अच्छा दिन है इसका पूरी दर से लाब दीजे इसके बार की जो भी अगर आपनी इंवेश्मेंट इसके पहले किये तो उसके संदर में कुछ अच्छे इन्वेश्मेंट के बारे में दूर की सोच आप रख सकते हो हाला कि आपकी राशी के वह सुभाव नहीं है लेकिन फिर भी इन्वेश्मेंट के बारे में कुछ दूर की सोच रखकर आज आप कुछ इन्वेश्मेंट भी कर सकते हो आज आप फैमिले के कुछ खर्चे भी कर सक इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना ये चैनल है प्रह्मान्द सिद्धियाष्ट्रो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बेल आगन भी दबा देना जिसके वज़े से आपने जानल के ने वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके इस नोटिफिकेशन आपको तुरन में जाएदू, धन्यमाद.